भाई यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 आपके बहुत ज़्यादा परीक्षाएँ नज़दीक आ चुकी है, ठीक है। चार मार्च को हमारा Chemistry का पेपर है, ठीक है। अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इन लास्ट एक महीने में आप पूरा गोल कर सकते हो, सत्तर में सत्तर आसानी से ला सकते हो, ठीक है। तो बस करना है कि आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और आसानी से आप खुद वीडियो को देखने के बाद खुद लाइक करके जाओगे कि हाँ सत्तर में सत्तर आएंगे, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलो देखते हैं कैसे आप इस Chemistry पे एक महीने में सत्तर में सत्तर ला सकते हो, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो देखो बात करें चार मार्च को आपका पेपर है 2023 का, ठीक है। अभी से अगर बात करें तो पूरा पूरा लगभग एक महीना है आपके पास, ठीक है। तो देखो आपको सबसे पहले करना क्या है, अब आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। हार्ड वर्क तो करना ही पड़ेगा, प्लस स्मार्ट वर्क भी करना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास टोटल थर्टीन चैप्टर्स हैं। कितने चैप्टर्स हैं भैया? थर्टीन। अब थर्टीन एक महीने में कैसे तैयार करोगे, पूरा एकदम से लेके चलोगे तो नहीं हो पाएगा, लेकिन बहुत ही आसानी से आप स्मार्ट वर्क करोगे और आप सत्तर में सत्तर ला सकते हो। तो देखो बात करें जैसे आपके जो पहले, दूसरा और तीसरा, चौथा चैप्टर है, चारों चैप्टर ये जो है ठोस अवस्था, विलयन रसायन, विद्युत रसायन, रासायनिक बलगतिकी, ठीक है। तो इसमें बात करें जो ठोस अवस्था है, इससे पाँच नंबर का लगभग एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, पाँच नंबर के। विलयन चैप्टर से सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वैद्युत रसायन से पाँच नंबर के, रासायनिक बलगतिकी से पाँच नंबर के, ठीक है। इतने इतने नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि इतना, थोड़ा एक दो नंबर कम ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो लगभग इतने नंबर का पूछा जाता है। आप बात करें जो ठोस अवस्था, विलयन, वैद्युत रसायन और रासायनिक बलगतिकी वाले चैप्टर हैं, इस पर अगर हम लोग बात करें तो इसमें न्यूमेरिकल होते हैं और थ्योरी होते हैं, ठीक है। तो न्यूमेरिकल होते हैं और थ्योरी, तो भैया सबसे ज़्यादा इन्हीं चार चैप्टर से में केवल न्यूमेरिकल ही है, ठीक है। और न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले इन चार चैप्टर्स को, ठीक है, आपको अब बुक्स उठाने से काम नहीं चलेगा, अब आपको अपनी क्वेश्चन बैंक उठानी है, ठीक है। उसमें से जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे ठोस अवस्था चैप्टर उठाया, एक एक चैप्टर उठाओ आसानी से, ठीक है। ठोस अवस्था उठाया तो उसके पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने हैं उसके जितने भी फॉर्मूले, जैसे क्रिस्टली ठोस आता था, क्रिस्टली ठोस में अंतर, फ्रेंकल तथा शॉटकी दोष क्या होता है, तो इन सारे के मतलब आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं पिछले वर्षों में, ठीक है, उनको तैयार करना है, ठीक है। और आपको करना क्या है, उसके चैप्टर के सारे फॉर्मूले तैयार करने हैं, ठीक है, जिससे कि आपको न्यूमेरिकल में बहुत ही आसानी हो। देखो आपका जो विलयन चैप्टर है, इससे बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। देखो सात नंबर का है जो पूछा जाता है, इसमें ज़्यादातर न्यूमेरिकल ही पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देखो इसके आपको जो मोलरता मोललता वाले सवाल हैं, द्रव्यमान प्रतिशत है, तो जितने भी सवाल हैं ज़्यादातर आपको सारे तैयार करने हैं, ठीक है। तो ये चारों चैप्टर आपके न्यूमेरिकल के हैं। वैद्युत रसायन चैप्टर है ये वाला, इससे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, ठीक है। और आपका सबसे ज़्यादा अगर न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं तो आपका रासायनिक बल की और विलयन वाले चैप्टर से, इन्हीं दोनों से आपके न्यूमेरिकल सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो आपको इन चारों चैप्टर्स को बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। इसमें न्यूमेरिकल भी है, थ्योरी भी है और आपके फॉर्मूले भी हैं, ठीक है। और बात करें तो यही चार चैप्टर आपको एग्जाम में बाईस नंबर दिलाने वाले। कितने? बाईस, देख सकते हो, पाँच सात बारह, पाँच सत्रह और पाँच बाईस। तो भैया बाईस नंबर कुछ कम नहीं होते, यही बाईस नंबर केवल चार चैप्टर से आपको मिलेंगे। तो आपको करना क्या, इन चार चैप्टर्स को बहुत अच्छे से तैयार करना है। क्या करना है, पहले इनकी थ्योरी, थ्योरी और फिर इसके बाद जितने भी फॉर्मूले उनको तैयार करना है और फिर न्यूमेरिकल में आना है। एक एक न्यूमेरिकल अच्छे से लगाना है, जो कि मतलब एग्जाम में पूछे गए हों। क्वेश्चन बैंक पे देखोगे जो पिछले वर्षों में पूछे गए हों उनको देखना अच्छे से, ठीक है। और ज़्यादातर क्वेश्चन हम लोग खुद लगवा रहे हैं, ठीक है। आप चैनल पे रोज आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पिछले वर्षों में पूछे गए, ठीक है। तो ये बात थी इन चारों चैप्टर्स की। आप देखो आगे के चैप्टर्स देखते हैं। आप जैसे चैप्टर है आपका पाँच छः सात आठ, ठीक है। चैप्टर आपका जो फाइव सिक्स सेवन एट है, जैसे पांचवा चैप्टर आपका पृष्ठ रसायन, छठवां पी ब्लॉक के तत्व, सातवां डी ब्लॉक के तत्व और एफ ब्लॉक के तत्व, आठवां उपसहसंयोजन यौगिक। तो पृष्ठ रसायन से पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं, पी ब्लॉक के तत्व से सात नंबर के और डी और एफ ब्लॉक के तत्व से वही पाँच के नंबर के भी आ सकते हैं, चार के भी, ठीक है, लगभग समझ लो, ठीक है। उपसहसंयोजन यौगिक से छः नंबर के। तो इसमें आपका पूरा थ्योरी बेस ही है। ये जो चारों चैप्टर है आपकी इसमें थ्योरी है और बाईस नंबर ये भी मिलेंगे, पाँच छः सात आठ से, ठीक है। सत्तर नंबर का पेपर होगा, बाईस ऊपर हो चुके, बाईस ही है, ठीक है। बाईस नंबर इनसे मिलेंगे, केवल थ्योरी है इसमें। पृष्ठ रसायन वाला चैप्टर है आपका, जैसे टिंडल प्रभाव हो गया आपका, ठीक है, टिंडल प्रभाव, स्वर्ण संख्या, ये सारे जो मतलब पिछले वर्षों में पूछे जा चुके क्वेश्चन, उनको आपको तैयार करना है। क्वेश्चन बैंक उठानी है और जो पिछले वर्षों में क्वेश्चन पूछे गए उनको तैयार करना है, ठीक है। पी ब्लॉक के तत्व हो गए, जैसे इसमें आपकी प्रयोगशाला विधियाँ भी होंगी, ओस्टवाल्ड विधि, डीकन विधि, ठीक है, इनको अच्छे से तैयार करना। पाँच नंबर की प्रयोगशाला विधि पूछी जाती है, अभी प्रयोगशाला विधि पे आगे भी चर्चा करेंगे, ठीक है। अब बात आती है डी और एफ ब्लॉक के तत्वों की, इसमें संक्रमण तत्व है जैसे आपके, ठीक है, इनको अच्छे से आपको तैयार करना है। उपसहसंयोजन यौगिक, तो भैया ये चैप्टर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी जो आई यू पी एस सी हर साल पूछी ही पूछी जानी। आपको आई यू पी एस सी वाला वीडियो चैनल पे भी मिल जाएगा, पूरा ट्रिक्स हमने समझा रखा है, ठीक है। तो आई यू पी एस सी इसकी जरूर तैयार कर लेना क्योंकि इसकी वही दो तीन आई यू पी एस सी पूछी जाती है जो कि पक्का ही पक्का है, पूछी जरूर जाएंगे आई यू पी एस सी, ठीक है। तो दो तीन नंबर जो है वो आपके पक्के होने वाले, ठीक है। तो देख सकते हो बाईस नंबर है इस पर और आपका थ्योरी बेस ही रहता है और उपसहसंयोजन यौगिक में आप आपको आई यू पी एस सी देख लेनी है, ठीक है। आप देखो एक चैप्टर आपका है जैव अणु, सबसे लास्ट वाला चैप्टर, चैप्टर एट तक तो चवालीस नंबर आप पा चुके हो, ठीक है, बाईस और बाईस ऊपर चवालीस, ठीक है। अब आपको ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर छः नंबर, इससे तो भैया क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ही पूछे जाते हैं, थ्योरी बेस है, ठीक है। जैव अणु चैप्टर आपका इससे बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर को भी बहुत ही अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। तो ये थे आपके चैप्टर थर्टीन। अब बात करते हैं आगे, तो अब बात करें chapter nine, chapter ten, chapter eleven और चैप्टर ट्वेल्व की। तो ये आपका नौवां चैप्टर जो है हेलोएल्केन तथा हेलोएरीन है। चैप्टर दस आपका अल्कोहल फिनाइल ईथर है। चैप्टर ग्यारह एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक है और बारह नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, ठीक है।
इसमें आपको थ्योरी भी मिलने वाली है और रिएक्शंस मिलने वाली। क्या मिलने वाली रिएक्शन? शायद आपको इनसे डर लग रहा हो, लेकिन सबसे आसान ही रिएक्शन होती है, ठीक है। बस आपको फार्मूले पता हो, आप आसानी से रिएक्शन कर सकते हो, ठीक है। पाँच नंबर देखो इसमें है, पाँच का ये है, छः का ये और चार का ये, मतलब ये आपके बीस नंबर, पचास उधर पक्के कर चुके हो, बीस नंबर ये आ चुके हैं, ठीक है। तो बीस नंबर का आपको इन चार चैप्टर से मिलेगा, ठीक है, थ्योरी प्लस रिएक्शन, ठीक है। आप बात करते हैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि एग्जाम में आता है, ठीक है, उसका नाम है प्रयोगशाला विधियाँ, ठीक है, लेबोरेटरी प्रोसेस आपकी। ये पाँच नंबर की एग्जाम में पूछी जाती है और पूछी ही जाती है, ठीक है। जैसे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट विधि है अमोनिया बनाने की विधि, इसकी प्रयोगशाला विधि भी पूछी जाती है बहुत ज़्यादा, और हैबर विधि भी, ठीक है। फिर आपकी डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, एसीटोन बनाने की प्रयोगशाला विधि, ठीक है। फिर बात आती है सल्फर डाइऑक्साइड बनाने की प्रयोगशाला विधि, ये पी ब्लॉक में है, ओस्टवाल्ड विधि, डीकन विधि, ये सब पी ब्लॉक की है, ठीक है। बर्कलैंड आइट की विधि, सीमेंस हालस के ओजोनाइजर और आपका जो ब्रॉडी का ओजोनाइजर होता है, ये मतलब प्रयोगशाला विधि, इनसे पाँच नंबर आपको एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। तो इनको भी बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है, सारे वीडियो चैनल पे आपको मिल जाएंगे, पूरी Chemistry की सारे चैप्टर की आपको यूनिट भी प्लेलिस्ट पे मिल जाएगी, ठीक है, देख सकते हो जाके। तो देख सकते हो भाई ये है आपकी, मतलब अगर आपने अभी भी आप स्मार्ट वर्क कर लोगे तो आपके सत्तर में सत्तर लाने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। ठीक है, तो देख सकते हो आपका चार मार्च की तैयारी बहुत ही अच्छे से करना है, ठीक है, आपको बहुत ही अच्छे से करना है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.